पाकिस्तान बर्बाद हो रहा है और इसका सबसे बड़ा फायदा कश्मीर को मिलेगा। कश्मीर की तरक्की के लिए एक ऐसा संयोग बन रहा है जो शायद पहले कभी नहीं बना। आपको बता दें कि इस वक्त पाकिस्तान आर्थिक और राजनीतिक संकट से तहस नहस हो गया है, तो ठीक उसी समय कश्मीर में जबरदस्त विकास हो रहा है और दुनिया के कई देश वहां निवेश कर रहे हैं। आपको जानकारी दे दें कि गर्मियों का मौसम आते ही पाकिस्तान से आतंकवादी भारत में घुसपैठ की कोशिश करते हैं। एक खुफिया जानकारी में बताया गया था कि कश्मीर के विकास से पाकिस्तान परेशान है और वो कोई ना कोई हरकत जरूर कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान के इस मंसूबे पर पानी फिर गया, क्योंकि पाकिस्तान खुद ही बर्बादी की कगार पर आ खड़ा हुआ है। वहां के नेता, सेना और आईएसआई आपस में ही भिड़ रहे हैं। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे पाकिस्तान की बर्बादी कश्मीर के लिए सबसे बड़ा वरदान बन गई है।
गर्मियों का मौसम दरअसल कश्मीर में आतंकवाद के बढ़ने का भी मौसम होता है। इस मौसम में ऊंचे दर्रों पर जमी बर्फ पिघल जाती है और घुसपैठ के रास्ते खुल जाते हैं। इन्हीं रास्तों से पीओके में ट्रेंड हुए नए आतंकवादी कश्मीर में घुसपैठ की कोशिश करते हैं और कश्मीर में आतंकवादी वारदातें करते हैं। इसलिए हर साल भारतीय सेना गर्मियों से पहले यानी मार्च में अपनी समर पोजीशनिंग की तैयारी शुरू कर देती है। समर पोजीशनिंग यानी एंटी इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड पर आगे बढ़कर मोर्चाबंदी करना। इस साल भी मार्च के आखिरी दिनों में लखनऊ में सेना के उच्चाधिकारियों ने मीटिंग की थी और समर पोजीशनिंग पर चर्चा की थी। लेकिन इस बार पाकिस्तान की तरफ से किसी बड़ी आतंकवादी घुसपैठ या किसी बड़ी आतंकवादी वारदात की आशंका काफ़ी कम है। भारतीय सुरक्षा एजेंसियों से जुड़े बड़े अफसर बताते हैं कि पाकिस्तान तभी बड़ी वारदात करता है जब वहां स्थिरता होती है और इस समय पाकिस्तान खुद अपनी राजनीतिक उथल-पुथल से जूझ रहा है। दरअसल पिछले दो तीन सालों से आतंकवाद का ग्राफ लगातार गिरा है। 2019 में बालाकोट पर भारतीय वायुसेना की स्ट्राइक के बाद आतंकवादी घुसपैठ की घटनाओं में कमी आई थी। 2020 और 2021 में भी घुसपैठ की कोशिशों में कमी आई थी। यहाँ तक कि स्थानीय आतंकवादियों का रिक्रूटमेंट भी काफ़ी कम हुआ था और ये स्थिति कश्मीर में एक बेहतर माहौल बनाने के लिए बहुत अच्छी है। इसके इंडिकेटर्स घाटी में लगातार बढ़ती हुई टूरिस्ट की तादाद भी है और कश्मीर में इन्वेस्टर्स का लगातार बढ़ता हुआ उत्साह भी।
मार्च के आखिरी दिनों में श्रीनगर में इन्वेस्टर समिट में दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों ने भाग लिया और इससे ये संभावना बढ़ रही है कि कश्मीर में बड़ा विदेशी इन्वेस्टमेंट आएगा। ये investment tourism industry, hotel, infrastructure, medical infrastructure, IT जैसी अलग अलग क्षेत्रों में होगा। अगर घाटी में टूरिस्ट ज़्यादा आएंगे, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा, तो जाहिर है कि वहाँ रोज़गार के ज़्यादा मौके आएंगे। और ये स्थिति भारतीय सरकार के लिए बहुत मुफीद है, जो कश्मीर में लगातार आर्थिक उन्नति की कोशिश कर रही है, क्योंकि अगर युवाओं के पास नौकरी होगी, उनकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी, तो आतंकवाद के लिए जगह बहुत कम बचेगी।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.